नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में दोस्तो कल से खत्म होगी शनी की धैया और इन पांच राशियों को मिलेगा अपार खुशियों का वरदान दोस्तो जोतिस सास्तर में शनी को न्याय का देवता बताया गया है ऐसा बताया जाता है कि शनी देव मनुश्य को उनके करमों के हिसाब से सुब वे असुब फल देते हैं यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में सुब इस्तिती में हो तो उस व्यक्ति को जीवन की हर प्रकार की खुशिया वे सुब फलों की प्राप्ती होती है उस व्यक्ति का जीवन दन दाने से परिपूर्ण वे खुशियों वे संपन्ताओं से परिपूर्ण होकर बीचता है। शनी देव बहतर राजोग वे धनियोग लेकर आते हैं और ऐसे व्यक्ति को शनी देव रंक से राजा बना देते हैं। लेकिन दोस्तों जब सनी देव अपनी कुद्रिश्ची डालते हैं तो उस व्यक्ति का सर्मनास हो जाता है। लेकिन दोश्तों जिसकिसी ब्यक्ति के ऊपर अब तक सनी की ढईया या साड़े साती चल रही थी उन ब्यक्तियों को आप कुछ रहत की खबर मिलने वाली है क्योंकि कल से खतम होगी सनी की ढईया और इन पांच रासी वालों को मिलेगा अपार खुशियों का वरदान आप इस खुशियों का वरदान स्वयम सनी देव देने वाले हैं लेकिन दोश्तों आपको बता दें कि जिदि आपके उपर कभी भी सनी की कोई कूद रिष्टी हो या फिर बुरा समय चल रहा हो तो आपको जादा से जादा सनी देव के मंतरों का जाब भी आवश्य करना चाहिए हि और ऐसे व्यक्तियों के किस्मत में पैसा खुद भखुद आने लगता है दोस्तों जो सबसे पहली रासी है जिसके उपर माता लक्षमी और सनी देव की समान किरपा बरसने वाली है वे रासी है सिंग रासी सिंग रासी वालों के लिए अब जीवन से बुरा समय खत्म हो चाहें आप बेवसाय करते हूं या नोकरी करते हूं इसके साथ ही साथ आपको स्वास्ते संबंदी समस्याओं से भी चुटकारा मिलेगा आप अपने शत्रू पर विजय पराप्त करेंगे गर परिवार में आपके खुशियों का वातावन बना रहेगा अगली रासी जो की बहुत ही खुश नसीब है उसका नाम है कन्यारासी जी हैं दोस्तों कन्यारासी वाले जातकों को हम बता दें कि आपके उपर सनिजेब महरवान हो रहे हैं सनिजेब की करपा दृष्टी लगातार आपके उपर रहने वाली है जीवन में जो भी समस्याओं चल रही थी उनका आप अंत होने वाला है जो तिस सास्तर के अनुसार अब आने वाले समय में आपको अचानक बड़ा धनलाव होगा साथी दोस्तों वे मित्रों के संयोग से आपको बड़ा मुनाफ़ा मिलेगा उच्छा दिकारों का पूरा समर्थन आपके साथ रहेगा साथी नोकरी पेसा वा मन्चाही खुसकबरी मिलने वाली है यदि आप नोकरी बडलने के सोच रहेते तो आपको नई नोकरी मन्चाही नोकरी मिल जाएगी अटके हुए कारे तो बनेंगे ही साथ ही यदि आप किसी नोकरी में है तो वापे पदनुती होने के भी पूरे अफसर मिलेंगे आपके ज और रुके हुए जो भी कारे थे आपके वे अब पूरे हो जाएंगे। पर इतना ही नहीं बलकि कोई बड़ा प्रोजेक्ट भी आपके हाथ लग सकता है। लोटरी सट्टा वे शेर मांकेट में आपको बड़ा ही गुनाफंबे देखने को मिलेगा। दोस्तों पांचवी पर अंतिम जो रासी आती है जिसके उपर स्वयम सनी देव अपनी विशेश किरपा वरसाने वाले हैं वे रासी है कुम्ब रासी। कुम्ब रासी वाले जातकों को बता दें कि वैसे तो आपके उपर ड़या वे शनी की दृष्टी है लेकिन आपके उपर सनी की ड़या का वे सनी की कूद रिष्टी का कोई भी ज़्यादा प्रभाव नहीं रहेगा। शनी देव के मंत्रों का जाप अवशे करते रहें। दोस्तों कुम्ब रासी वालों के लिए आपकी रासी में बुदात्रितु योग भी बन रहा है। आपको विशेश कर लोट्री सट्टा वे शेर माकेट से विशेश मनाफ़ पराप्त होगा। यदि आपकी कोई विखाऊ प्रोपर्टी थी तो उसे बेच कर आप जबर्दस मनाफ़ पराप्त करेंगे। अब आपके उपर शनी देव की कोई भी खराप द्रिश्टी ना होने के वज़ए से बलकि आपको सफलता हैं देने वाली द्रिश्टी होने के कारण आपको जबर्दस प्रोजेक्ट में मनाफ़भी में होंगे। यदि आपने कोई लोन आदी के लिए भी कोई अरजी डाली थी तो वे भी अब पूर्ण हो जाएगा। प्रेम संबंदों में मजबूती आएगी और कई तरह के ऐसे प्रोजेक्ट पास होंगे ऐसे कारे होंगे जिन से धनका आगवन आपके घर में होने लगेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में क्यावल इतना ही कर फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देमे जाज़े धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखना न भूले जैश शनी देव जैब जरंग बली हर अर महादेव